जब तक आप ये नहीं समझेंगे तब तक आप लॉस ही करते रहेंगे। तो सबसे पहले आप इसे समझो। तो हेलो भाई लोग, जय श्री राम, कैसे हो आप सब। आज की इस वीडियो में हम लोग ऐसे पावरफुल कैंडल को सीखने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों ये कैंडल आपको पांच कैंडल से पैटर्न बनता हुआ दिखेगा। यानी कि जो आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं पैटर्न दोस्तों, ये वाला पैटर्न और ये वाला पैटर्न, ये दोनों पैटर्न आपको पांच कैंडल से बनता हुआ दिखेगा मार्केट में, जब भी आप चार्ट पे देखेंगे तो। तो इस पैटर्न के बारे में हम बात करने वाले हैं। और दोस्तों अगर आपने इससे पहले वाले पार्ट को नहीं देखा है, जो कि कैंडल लिस्टिक का सीरीज चल रहा है दोस्तों, इस सीरीज का ये पार्ट पच्चीस है। अगर आपने इससे पहले वाले पार्ट को नहीं देखा है तो आप जाके इस चैनल पे प्ले लिस्ट चेक कर सकते हो, आप पार्ट बाय पार्ट वीडियो को देख सकते हो। अगर दोस्तों आप शुरू से, आप मतलब कि जीरो से एडवांस लेवल सीखना चाहते हो तो आपको इस चैनल पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप जाके कैंडल लिस्टिक को बारीकी से सीख सकते हो। तो फिर आज की इस वीडियो में हम लोग इसी कैंडल को सीखने वाले हैं। दोस्तों ये कैंडल आपको, जैसे मैंने आपसे कहा कि ये कैंडल आपको पांच कैंडल से बनता हुआ पैटर्न दिखेगा। तो दोस्तों ये पैटर्न जो है ना, ये बहुत कमाल का पैटर्न है। अगर आप इसे समझ जाते हैं, आप सीख लेते हैं तो पैसे बना पाएंगे। तो इस कैंडल में दोस्तों अभी मैं आपको इसको चार्ट पे दिखाऊंगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे चार्ट पे आपको ऐसा कुछ यहाँ पे दिखेगा, देखिए यहाँ पे। तो अभी मैं आपको चार्ट पे बताऊंगा कि आपको एंट्री कहाँ पे लेनी चाहिए, कहाँ पे आपको एग्जिट करना चाहिए, कहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, सब बातें करेंगे। बट इससे पहले हम इसे समझ लेते हैं। यानी कि दोस्तों जो ये पैटर्न है ये बुलिश पैटर्न है और ये बेरिश पैटर्न है। यानी कि जब ये पैटर्न बनेगा मार्केट में तो मार्केट नीचे जाएगी और जब ये पैटर्न बनेगा तो मार्केट ऊपर जाएगी। तो हम दोस्तों इसी दोनों पैटर्न को समझेंगे। जैसे कि यहाँ पे हमने आपसे कहा कि इस पैटर्न में आपको पांच कैंडल दिखेगी। तो यहाँ पे सबसे पहली कैंडल तो ये हो गई रेड वाली, उसके बाद यहाँ पे आपको इसके बीच में तीन कैंडल यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। तो यहाँ पे ये तीन एक चार हो गया और ये पाँच, तो यहाँ पे पांच कैंडल है। तो यहाँ पे जो बेरिश पैटर्न है दोस्तों ये कंटिन्यूशन पैटर्न है। यानी कि ये पैटर्न जो आप देख रहे हैं, ये पैटर्न जैसे कि मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में जा रही है, मार्केट नीचे जा रही है, तब दोस्तों ये पैटर्न आपको बीच में ही बनता हुआ दिखेगा। ठीक, तो यहाँ पे दोस्तों ये पैटर्न आपके साथ क्या करता है कि आपको ट्रैप करने की कोशिश करता है। जैसे कि मार्केट में आपको डाउन ट्रेंड दिखा तो यहाँ पे बीच में आपको अचानक सा यहाँ पे ये आपको ग्रीन सी तीन कैंडल आपको बनती हुई दिखेगी। यानी कि डाउन ट्रेंड में बेरिश कैंडल बनती है, बट यहाँ पे आपको तीन कैंडल ग्रीन ग्रीन आपको बनती हुई दिखेगी। तब यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाओगे कि अब शायद यहाँ से अप ट्रेंड आने वाला है, अब मार्केट ऊपर जाने वाली है। बट दोस्तों जैसे आप यहाँ पे तीसरी कैंडल पे एंट्री लोगे, जैसे आप एंट्री लोगे उसके बाद यहाँ से मार्केट नीचे गिर जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात ये करने वाले हैं कि इस पैटर्न में आपको देखना क्या पड़ेगा। जैसे कि दोस्तों इस पैटर्न में क्या होता है कि जब मार्केट नीचे गिर रही होती है तो यहाँ पे बीच बीच में कभी-कभी ये जो बायर लोग होते हैं, यानी कि जो खरीदने वाले होते हैं, वो यहाँ पे कोशिश करते हैं कि मार्केट को ऊपर लेके जाया जाए, बट यहाँ पे उनकी चलती नहीं है। यहाँ पे जो सेलर लोग हैं वो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होते हैं, यानी कि उनकी यहाँ पे चल रही है। तो भाई जिसकी चलती है वही तो यहाँ पे शिकार करेगा। तो यहाँ पे जो सेलर होते हैं वो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होते हैं और बायर कमज़ोर पड़ जाते हैं, तो यहाँ पे मार्केट को नीचे वो लोग नहीं ले जा पाते हैं। तो यहाँ पे इस पैटर्न में आपको ध्यान क्या देना है, जैसे कि आपको ये फर्स्ट वाली रेड कैंडल दिखी। अब यहाँ पे दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि जो आपको यहाँ पे फर्स्ट वाली रेड कैंडल यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है दोस्तों, ये वाली कैंडल मारूबोजू कैंडल भी हो सकती है। यानी कि जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आपको बुलिश वाले पैटर्न में आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि दोस्तों ये दोनों कैंडल मारूबोजू की तरह है, तो यहाँ पे आप इसे दोस्तों मारूबोजू ही समझ सकते हैं। यानी कि जैसे कि यहाँ पे आपको मारूबोजू कैंडल बनती हुई दिखी, चाहे ये रेड हो सकती है चाहे ये ग्रीन हो सकती है, बट यहाँ पे अगर दोस्तों ये बेरिश रहेगा तो यहाँ पे आपको रेड कैंडल ही बनता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे हम इसे समझ लेते हैं कि दोस्तों ये मारूबोजू कैंडल है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या होगा कि ना जो दोस्तों यहाँ पे आपको ये तीन पैटर्न दिखेगा, यहाँ पे ये तीनों पैटर्न रहेगा ग्रीन, अगर बेरिश पैटर्न रहेगा तो। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे ना कि दोस्तों जो यहाँ पे ये वाली ये जो फर्स्ट वाली कैंडल है दोस्तों, फर्स्ट वाली कैंडल का जो हाई है उससे नीचे ये वाली पांचवी कैंडल यहाँ पे ओपन होगी। यानी कि दोस्तों यहाँ पे देखो इस तरह से यहाँ पे आप एक लाइन खींच देंगे तो आपका ये क्लियर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आप नीचे देखेंगे कि यहाँ पे जो लास्ट वाली कैंडल है, पांचवी कैंडल, यहाँ पे जो फर्स्ट वाली कैंडल है उसका जो लो है दोस्तों यहाँ पे देखिए, जो कि पांचवी कैंडल है दोस्तों, इस वाले फर्स्ट वाली कैंडल के लो से नीचे यहाँ पे क्लोज होगी ये पांचवी कैंडल। यानी कि दोस्तों जो ये फर्स्ट वाली कैंडल है और जो लास्ट वाली कैंडल है, ये दोनों कैंडल आपको रेड दिखेगी। वैसे दोस्तों यहाँ पे सेम जो बुलिश पैटर्न है, बुलिश पैटर्न में आपको क्या यहाँ पे ध्यान देना है, जैसे कि मार्केट अप ट्रेंड में जा रही है, ठीक है, मार्केट ऊपर जा रही है, तो यहाँ पे आपको दोस्तों ये बीच में पैटर्न बनता हुआ दिखेगा। तो सबसे पहली कैंडल यहाँ पे आपको मारूबोजू जैसी आपको ग्रीन कैंडल दिखाई देगी। उसके बाद यहाँ पे आपको जो तीन कैंडल यहाँ पे आपको दिखाई दे दोस्तों, ये तीनों कैंडल रहेगी रेड। यानी कि आपको ये पैटर्न कंफ्यूज करता है। जैसे कि मार्केट अप ट्रेंड में है, आपको दिखाई दे रहा है कि मार्केट ऊपर जा रही है। उसके बाद यहाँ पे आपको अचानक से ये तीन कैंडल यहाँ पे बनता हुआ दिखेगा। यानी कि यहाँ पे बायर जो थे वहाँ पे स्ट्रॉन्ग थे, बट यहाँ पे अचानक से यहाँ पे कुछ लोग यहाँ पे प्रॉफिट बुक करने लग जाते हैं। जब यहाँ पे कुछ लोग प्रॉफिट बुक करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये तीन कैंडल बनती हुई दिखती है। उसके बाद जब प्रॉफिट यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे बुक हो जाएगी, उसके बाद यहाँ पे आपको एक बड़ी सी मारूबोजू ग्रीन कैंडल बनती हुई दिखेगी, काफ़ी बड़ी कैंडल रहेगी। उसके बाद यहाँ से आपको बहुत बड़ा मूव मिलेगा, बहुत ऊपर तक जाएगी मार्केट। बट यहाँ पे आपको इस पैटर्न में क्या ध्यान देना है, आप पहले समझो इस बात को।
ध्यान आपको ये देना है कि जो यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट वाली कैंडल है, यहाँ पे देखिए दोस्तों जो ये यहाँ पे लास्ट वाली पांचवी कैंडल आपको दिख रही है दोस्तों, यहाँ पे देखो जो फर्स्ट वाली कैंडल का लो है दोस्तों, इस कैंडल के लो से थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर ये ओपन हुई है कैंडल। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे फर्स्ट वाली कैंडल का हाई है दोस्तों, इस वाले फर्स्ट वाली कैंडल के हाई को दोस्तों ये लास्ट वाली कैंडल ब्रेक करके यहाँ पे ये क्लोज हुई है। तो आपको इस पैटर्न में यही ध्यान देना है। उसके बाद दोस्तों हम इस पैटर्न को समझ लेते हैं चार्ट पे कैसे बनता हुआ दिखेगा, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको चार्ट पे देखना चाहिए कि कहाँ पे एंट्री लेनी है, कहाँ पे एग्जिट करना है, कहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है, ये सब समझना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप ये नहीं समझेंगे तब तक आप लॉस ही करते रहेंगे। तो सबसे पहले आप इसे समझो। यहाँ पे दोस्तों हम चार्ट पे आ जाते हैं। यहाँ पे चार्ट पे मैं आपको दिखाता हूँ इसका कुछ लॉजिक। तो इस पैटर्न में लॉजिक क्या है, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे हमने कहा कि दोस्तों जो बेरिश पैटर्न है, यानी कि दोस्तों जो आप ये पैटर्न देख रहे हैं ये बेरिश पैटर्न है, यानी कि दोस्तों जब ये पैटर्न बनेगा तो मार्केट जाएगी नीचे। यानी कि जो अभी आपने दोस्तों सीखा फॉलिंग थ्री मेथड के बारे में दोस्तों, ये दोस्तों यहाँ पे पैटर्न आपको बनता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे देखिए, तो जैसे मैंने आपको इस पैटर्न में बताया कि दोस्तों जब ये पैटर्न बनेगा तो मार्केट डाउन ट्रेंड में रहेगी। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों इस पैटर्न में आपको जब मार्केट गिर रही होगी तो आपको दोस्तों इसी मार्केट में, गिरती मार्केट में आपको यहाँ पे ये पैटर्न बनता हुआ दिखेगा बीच में। यहाँ पे दोस्तों ये पैटर्न कंटिन्यूशन पैटर्न है, यानी कि आपको ट्रेंड के बीच में ये पैटर्न दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे लगातार गिर रही थी, बट यहाँ पे दोस्तों मार्केट यहाँ पे जब गिर रही थी तो यहाँ पे आपको एक बड़ी सी मारूबोजी की तरह यहाँ पे आपको एक कैंडल दिखी। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको तीन कैंडल यहाँ पे ग्रीन बनती हुई दिखी, यानी कि दोस्तों यहाँ पे बायर मार्केट को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे, बट यहाँ पे उनकी मार्केट में नहीं चली। यहाँ पे जो सेलर थे वो यहाँ पे स्ट्रोंग थे। बट यहाँ पे दोस्तों आपको देखना है कि अगर आपको दोस्तों यहाँ पे तीन कैंडल यहाँ पे आपको ये ग्रीन वाली दिखती है, उसके बाद यहाँ पे आपको देखना है कि जो ये पांचवी कैंडल है, पांचवी कैंडल का जब दोस्तों यहाँ पे इसका लो ब्रेक हो जाए तो आपको दोस्तों इसी वाले पॉइंट पे एंट्री लेनी है, इससे पहले आपको एंट्री नहीं लेनी है। और यहाँ पे दोस्तों इसके हाई पे आपको यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस रखना है, ठीक है। ऐसे अगर आप यहाँ पे ट्रेड करेंगे तो आप प्रॉफिट में रहेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि जो बुलिश पैटर्न है, यानी कि राइसिंग मेथड। तो यहाँ पे देखिए कि जो बुलिश पैटर्न था, यानी कि हमने आपसे कहा था कि दोस्तों जो राइसिंग थ्री मेथड पैटर्न है वो एक बुलिश पैटर्न है। यहाँ, यहाँ पे दोस्तों इसका नाम लिखा हुआ है, आप इसका नाम नोट कर लो, ठीक है, आपके बहुत काम आएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए कि हमने दोस्तों इस पैटर्न में आपको बताया था कि दोस्तों जो ये पैटर्न है राइसिंग थ्री मेथड, ये इस पैटर्न में दोस्तों मार्केट अप ट्रेंड रहेगी, यानी कि मार्केट ऊपर जा रही होगी तो आपको ये पैटर्न बीच में बनता हुआ दिखेगा।
ये तो दोस्तों आपको इस दोनों पैटर्न में फॉलो करना है। यानी कि अगर दोस्तों फॉलिंग थ्री मेथड रहेगा तो आपको डाउन ट्रेंड में पैटर्न बनता हुआ दिखेगा, बट दोस्तों यहाँ पे आपको ये राइजिंग थ्री मेथड पैटर्न जो है ये आपको दिखेगा अप ट्रेंड में। जब मार्केट अप ट्रेंड होगी तो आपको ये पैटर्न बनता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको इस पैटर्न में एंट्री कहाँ पे लेनी है, इससे पहले दोस्तों इस पैटर्न के बारे में हमने समझ लिया है कि ये पैटर्न क्यों बनता है, कैसे बनता है। अब दोस्तों यहाँ पे हम डायरेक्ट बात करते हैं कि आपको एंट्री और स्टॉप लॉस आपको कहाँ पे रखना चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों इस पैटर्न में आपको ध्यान रखना है कि दोस्तों जब भी आप यहाँ पे एंट्री ले, यहाँ पे आपको क्या देखना है कि जो दोस्तों यहाँ पे पांचवी कैंडल जो यहाँ पे ग्रीन वाली कैंडल बनी हुई है, जब दोस्तों मार्केट उसके हाई को ब्रेक कर दे यानी कि यहाँ पे, तब दोस्तों आपकी एंट्री इस वाली कैंडल पे बनती है। यहाँ पे इस पैटर्न में आपको दोस्तों सिंपल सा यहाँ पे इसके हाई पे ऐसे आपको एक यहाँ पे लाइन खींच देना है। लाइन यहाँ पे डालने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको दोस्तों वेट करना है। जब मार्केट दोस्तों इस वाले लाइन को यहाँ पे ब्रेक करेगा तब आपको उसी पॉइंट पे एंट्री ले लेनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना स्टॉप लॉस दोस्तों यहाँ पे रखना है। इस वाले दोस्तों यहाँ पे जो फर्स्ट वाली ये ग्रीन वाली कैंडल बनी हुई है दोस्तों, इस वाली कैंडल के लो पे आपको अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे रखना है, ठीक है। अगर दोस्तों मार्केट यहाँ से रजिस्ट्रेट करने के लिए आती भी है तो दोस्तों यहाँ तक नहीं आएगी, यहाँ से ऐसे ऐसे करके ये ऊपर यहाँ पे चली जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों आप इस पैटर्न से ऐसे पैसे बना सकते हो, ऐसे आप इससे ट्रेड कर सकते हो। आज की इस वीडियो के बाद दोस्तों मैं आपको मिलता हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग दोस्तों इसे सीखो और दोस्तों जब सीख लोगे तो यहाँ पे इस वीडियो को शेयर कर देना, लाइक कर देना।